हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय सागर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ARV Unboxing। तो भाई एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है आप लोगों का। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे हीरो के वो जेन्युइन पार्ट्स जो इंजन के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण है और जब भी आप इंजन को असेंबल कराएं तो वो पुर्जे चलना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इसमें बेसिकली हमने भैया आज कुछ इंजन के महत्वपूर्ण पुर्जे लिए हैं हीरो के अंदर। भाई हीरो सबसे ज़्यादा रनिंग बाइक है इंडिया के अंदर, सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक है, सबसे ज़्यादा चलने वाली बाइक है और हर इंसान की सबसे पहली चॉइस वही है कि हीरो की स्प्लेंडर लेने, जो एवरेज भी अच्छी देती है और मेंटेनेंस भी बहुत कम है। तो हमने सोचा उसके इंजन के लिए आपको कुछ जरूरी पार्ट्स लिए जाए और उसकी अनबॉक्सिंग दिखाई जाए, क्योंकि काफ़ी दिन से इंजन के किसी भी पुर्जे की अनबॉक्सिंग हमने नहीं डाली है। सोचा आज आपको इंजन के कुछ जरूरी पार्ट जैसे कि टाइमिंग चैन किट हो गई, सेल्फ चैन किट हो गई, गियर डॉग हो गया, गियर की गरारी हो गई जो सबसे ज़्यादा बिकने वाली गियर की गरारी है, सबसे ज़्यादा इंजन अगर ख़राब होगा तो गियर की गरारी वो वाली जरूर कटेगी। तो भाई ज़्यादा सारे पार्ट्स नहीं लिए हमने क्योंकि फिर वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है और बड़ी वीडियो आप लोग देखते नहीं हो, तो इसलिए छोटी सी वीडियो ली है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही गुजारिश करूंगा कि भाइयों अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे जाइए और मुझे फॉलो करिए, क्योंकि मैं रोज़ Instagram पे कोई ना कोई नई अपडेट डालता रहता हूँ। यूट्यूब पे तो वीडियो एक, एक या दो दिन के गैप में आती है, परंतु Instagram पर मैं रोज़ अपडेट डेली नई नई डालता रहता हूँ। नई नई गाड़ियों के पुर्जे कुछ भी हो, चाहे पोस्ट भी, स्टोरी भी, सब कुछ डालता हूँ और गिव अवे से रिलेटेड सारी की सारी जानकारी भी अपने Instagram पे डालता रहता हूँ। तो ये मेरा अकाउंट है Instagram का, इसे भाई फॉलो करो। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हो, क्योंकि अगर कोई भी पोस्ट गिव अवे की होगी तो वो मैं Instagram पे ही डालूंगा। कुछ भी गिव अवे करता रहता हूँ, कभी लाइट्स हो गई, चाइनीज लाइट हो गई, HID हो गई, कुछ भी करता रहता हूँ। तो भाई तीन चार दिन में दोबारा से हम नई कुछ लाइट्स हैं जिनका गिव अवे करने की सोच रहे हैं। तो फटाफट से आप लोगों ने अगर Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे Instagram पे जल्दी से फॉलो करो ताकि आप भी विनर विनर चिकन डिनर बन सको। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाइयों जैसा कि आप देख पा रहे हैं सामने ये हमने हीरो के सारे पुर्जे रखे हुए हैं, जो भी कंपलसरी जितने भी हम मैक्सिमम ले सकते थे हमने ले लिए हैं पुर्जे। भाई ये हमारा सेल्फ की चैन किट है। बेसिकली सेल्फ चैन के अंदर भाई हमने सेल्फ चैन और गाइड के साथ कंप्लीट किट आती है। अगर आप अलग से सिर्फ चैन चैन लोगे तो भी आपको चैन चैन मिल जाएगी, पर गाइड के साथ लेना थोड़ा सा बेस्ट होता है, क्योंकि इसके अंदर जो दोनों गाइड होते हैं इसके लेफ्ट राइट के सपोर्टर वो साथ में आते हैं। क्योंकि कुछ लोग भाई पैसे बचाने के चक्कर में सिर्फ चैन चैन डाल देते हैं, पर ये भूल जाते हैं वो कि भाई जितना ज़्यादा चैन चलेगी उतना ज़्यादा गाइड भी चलेंगे और वो साइड से कट जाते हैं, फिर आवाज़ नहीं बंद होती है। तो हमने इसलिए पूरी कंप्लीट चैन ली हुई है सेल्फ की, जिसमें चैन के दोनों गाइड भी हैं। और ये हमने कंप्लीट टाइमिंग चैन किट ली है। कुछ लोग इसमें भी पैसे बचा लेते हैं भाई, सिर्फ टाइमिंग चैन खरीदते हैं अलग से, सौ, सौ रुपये के आसपास शायद टाइमिंग चैन मिलती है अलग से, और एक छोटा रूलर और बड़ा रूलर खरीद लेते हैं किसी भी कंपनी में और डाल देते हैं। तो वहाँ भी भाई बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि ऑयल पंप गरारी और टाइमिंग चेन का जो स्पॉकेट होता है, जब भी टाइमिंग चेन से रिलेटेड जो जिस चीज़ पे भी टाइमिंग चेन चलेगी वो पुर्जा भी कटेगा, क्योंकि टाइमिंग चेन अगर कट रही है तो वो पुर्जा भी कटेगा जरूर। इसलिए कभी भी टाइमिंग चेन किट कंप्लीट ही डालें, अधूरी डालने की कोशिश ना करें, इससे भी गाड़ी में जो दिक्कतें हैं वो हमेशा बनी रहती हैं। तो ये हमने भाई गियर स्टॉपर लिया है, किसी गियर स्टॉपर बोलते हैं, जब गियर चेंजर भी बोल सकते हो आप इसे, इसकी वजह से गियर चेंज होता है। छोटा सा है, सस्ता है, इसलिए हमने सोचा दिखा दी जाए। तो बेसिकली तो हमारा जो आज की वीडियो बनाने का पर्पस है वो ये है कि आपको दिखाई जाएगी कुछ चीज़ें कितनी ज़्यादा सस्ती आती है। ये हमने भाई टाइमिंग चेन का जो टेंशनर पत्ती है, जो टाइमिंग चेन को टाइट रखता है, ये वो पत्ती है। देखेंगे आप कितनी सस्ती है, इसकी अनबॉक्सिंग दिखाएंगे आप, बहुत ही ज़्यादा सस्ती है। देखिए इंजन के अंदर सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है और सबसे ज़्यादा सस्ता है। और यहाँ पे हमने भाई इसकी सेल्फ की जो गरारी होती है वो गरारी ली हुई है, जिसके ऊपर जो है टाइमिंग चेन, ये सेल्फ की चेन जो है चलती है। तो भाई ये भी बहुत सस्ती है, ज़्यादा महंगी नहीं है। एक हमने भाई यहाँ पे कंप्लीट प्राइमरी गियर लिया हुआ है, इसका सबसे ज़्यादा बिकने वाली आइटम है। और एक हमने लिया हुआ है सेल्फ सेकंड गियर, जो सेकंड गियर बोलते हैं, गियर की गरारी बोलते हैं, सबसे ज़्यादा कट जाती है। मतलब जब भी इंजन को आप असेंबल कर रहे हैं तो ये गरारी जरूर डालें, चाहे कटी हो चाहे ना कटी हो, क्योंकि अगर कटी हुई नहीं है, हल्का सा भी निशान है तो वो कुछ दिनों बाद दोबारा कट जाएगी और इंजन के लिए फिर मतलब इस गरारी की आवाज़ को बंद करने के लिए दोबारा इंजन खोलना पड़ेगा। तो भाई ब्रीफिंग हो ही चुकी है, चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सिर्फ आ, सबसे पहले टाइमिंग चैन, ये जो सेल्फ की चैन है हमारी, इसी से स्टार्ट करते हैं। तो इन सबको पुर्जों को साइड करते हैं और एक एक करके इन्हें लेंगे। तो ये हमने भाई सेल्फ की ये किट ली है पूरी कंप्लीट। तो पार्ट नंबर देख लेते हैं, इसका पार्ट नंबर है K two eight two eight one K W A G nine four zero S. और भाई यहाँ पे लिखा भी हुआ है, देखिए किट केम गाइड, और एमआरपी है इसकी सिर्फ और सिर्फ one forty five rupees including of all taxes. और ये क्यूआर कोड वगैरह दिया हुआ है, यहाँ पे यूपीआई कोड दिया हुआ है। इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ है पहले से ही कि जब भी आप कोई पुर्जा खरीदें हीरो का और अगर आपको उस पर डाउट हो कि वो लोकल है या जेन्युइन है, तो इस कोड को इस नंबर पर एसएमएस करेंगे तो आपको वेरिफिकेशन मैसेज आ जाएगा कि ये जेन्युइन पुर्जा खरीदा है आपने या फिर लोकल खरीदा है। तो ये आप करके देख लेना। अगर वो वीडियो आपने मेरी नहीं देखी तो चैनल पर जाके वो वीडियो भी देख लेना, जिसमें मैंने पूरी कंप्लीट डिटेल बताई हुई है कि how to identify Hero genuine parts fake और जेन्युइन। तो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं फटाफट से और देखते हैं इसके अंदर जो सामान है क्या क्या आता है। तो भाई ये बेसिकली ये एक सिर्फ छोटी सी सेल्फ की चैन है, जो अलग से अगर आप चैन लोगे तो सिर्फ सौ रुपये की आ जाएगी, परंतु यहाँ पे हमें किट के साथ ये एक सौ पैंतालीस रुपये में दोनों वो मिल गए हैं इसके। अभी कुछ टाइम पहले ये 130 की हुआ करती थी, थोड़ा नहीं हुआ है, मुश्किल से मुश्किल इसको दो तीन महीने हुए हैं इसके प्राइस को बढ़े हुए 145 हुए, पहले 130 की थी। तो ये एक छोटा सा गाइड है जो यहाँ पे सपोर्ट करेगा और एक और बड़ा गाइड है इसका जो यहाँ सपोर्ट करेगा। तो ये दोनों बेसिकली यूँ होते हैं, यूँ चैन जो है यूँ चलती है, ऊपर छोटी सी और नीचे बड़ी सी, और इस बीच में दो गाइड हैं जो ये लगते हैं सपोर्ट के लिए। इस तरीके से चैन जो है चलती है। तो इसे साइड करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सस्ती पार्ट्स है और इसे डालना बहुत ज़रूरी होता है इंजन के अंदर, ख़राब हो या ना हो आप इसे ज़रूर डालें, वरना आवाज़ जो है इंजन की सेट नहीं होगी। तो ये भाई एक छोटा सा पार्ट्स और है जिसकी एमआरपी सिर्फ और सिर्फ सत्तर रुपये है।
और arm complete shift drum stopper. भाई ये जो है बेसिकली ये भाषा तो आपको समझ नहीं आएगी, मैं समझा देता हूँ। जब हम गियर को चेंज करते हैं तो इसकी वजह से ही गियर चेंज होता है हमारा, गियर स्टॉपर भी बोल सकते हैं। जब गियर एक गियर से दूसरे गियर में जाते हैं तो साफट को जब घुमाते हैं तो ये उसे रोक देता है दूसरे गियर पर या जिस भी गियर पर आप इसे चेंज करते हो। तो भाई ये है हमारा गियर स्टॉपर और पार्ट है इसका 100 सीसी और 110 सीसी, यानी कि न्यू मॉडल एक्स प्रो में भी लग जाएगा और पैशन प्रो या हीरो के 100 सीसी के जितने भी मॉडल हैं सब में ये लगेगा। और एमआरपी है इसकी सिर्फ और सिर्फ सत्तर रुपये इंक्लूडिंग ऑफ ऑल टैक्सेस। और इसे भी चेक करने का वही प्रोसेस है सेम टू सेम जो हमने बताया आपको कि एसएमएस करना पड़ेगा आपको यूपीआई कोड। तो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं और देख लीजिए इसकी जो डिज़ाइन और क्वालिटी है बिल्कुल यूनिक है। ई यहाँ पर लिखा हुआ है भाई, कंपनी का वेंडर होगा जिसने ई लिखा हुआ है। और बाकी यहाँ पे ये जो है ये जो है बिल्कुल ये जो है बिल्कुल फ्री होता है, घूमता है देखिए, और ये बोल्ट पे टाइट हो जाता है, ये भी इसके अंदर फिट आता है बोल्ट, देख रहे हैं। तो भाई ये जो है इसकी क्वालिटी भी यूनिक है, बहुत प्रीमियम पार्ट्स है और बहुत ही ज़्यादा सस्ता है। जब भी इंजन असेंबल करवाएं तो इस पार्ट को जरूर डलवाएं। तो अब ले लेते हैं अपना सेकंड पार्ट जो कि और भी ज़्यादा सस्ता है, बहुत ही ज़्यादा सस्ता है, सिर्फ और सिर्फ 45 का। तो इसका भी पार्ट नंबर देख लेते हैं भाई। ये है हमारा पार्ट नंबर इसका one four five triple zero three five zero two zero S, arm complete cam tense chain tensioner. मतलब कंप्लीट जो हमारी टाइमिंग चेन जो होगी उसको टाइट करता है ये, उसे टाइट रखता है ताकि वो लूज ना हो पाए, इसकी वजह से टाइट रहती है। तो भाई ये भी 100 सीसी और 110 सीसी दोनों में लगेगी। और एमआरपी है इसकी 45 रुपीज़। 100 सीसी और 110 सीसी इसलिए लिखी हुई है कि ये भाई पैशन प्रो से लेके स्प्लेंडर प्रो हो, पैशन प्रो हो, एच एफ डीलक्स हो या हीरो की 100 सीसी का जो इंजन है जिस भी गाड़ी में होगा उसमें ये लग जाएगा। तो इसे भी अनबॉक्स कर लेते हैं और इसकी भी आपको क्वालिटी दिखाते हैं और डिज़ाइन दिखाते हैं कि कैसा होता है ये। तो भाई ये देख लीजिए इसका डिज़ाइन, इसे बोलते हैं हम, देखो देसी भाषा में इसे कुछ लोग चिड़िया भी बोलते हैं, पर हम इसे टेंशनर पत्ती बोलते हैं। अब आप खुद सोचिए पैंतालीस रुपए की ये आइटम है, इसे लोकल डाल के कितना पैसा बचा लोगे आप इसे भाई। लोकल भी आपको मुझे लगता नहीं है कि पैंतालीस में आएगा, चालीस पचास रुपए से नीचे तो कोई इसे लोकल भी नहीं देगा आपको, अगर आपको नहीं पता कि जेन्युइन कितने का है तो। इसलिए हमने सोचा कि आपको इन सब चीज़ों की वीडियो बना के दिखाई जाए। तो ये भी भाई हमारा टेंशनर पत्ती है, इसे भी साइड करते हैं और आते हैं अपना टाइमिंग चेन किट पर, जो कि कंप्लीट भाई टाइमिंग चेन किट हमने ली हुई है। बहुत ही ज़्यादा सस्ती पड़ती है अगर आप कंप्लीट लोगे तो, उसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। भाई आज से कुछ टाइम पहले जानी कि यानी अगर देखें तो तीन महीने चार महीने पहले इसकी एमआरपी जो होती थी वो सिर्फ और सिर्फ तीन सौ सत्तर होती थी, नहीं छः महीने सात महीने पहले तीन सौ सत्तर थी, फिर चार सौ पैंतीस, नहीं नहीं चार सौ पच्चीस हुई, फिर चार सौ पैंतीस हुई, अब सीधा चार सौ सत्तर हो गई इसकी एमआरपी। तो भाई पार्ट नंबर देख लेते हैं इसका। ये टाइमिंग चेन किट है जो हमारी हंड्रेड सीसी की हर गाड़ी में लग जाएगी। हीरो के सारे इंजन हंड्रेड सीसी वाले जितने भी होंगे, स्प्लेंडर हो, पैशन हो, एच एफ डीलक्स हो, सी डी डीलक्स हो, पैशन प्रो हो, सब में लग जाएगा ये। पैशन प्रो ओल्ड से लेकर न्यू मॉडल तक सब में। तो भाई एमआरपी इसकी चार सौ सत्तर रुपये और पार्ट नंबर है double two K one three zero L S. यहाँ लिखा भी हुआ है केम चेन किट, और देख लीजिए सारी डिटेल इसमें दी हुई है कि इसके अंदर क्या क्या निकलेगा। तो हम भाई पढ़ के पढ़ के टाइम खराब नहीं करेंगे, हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि इसके अंदर क्या क्या सामान जो है निकलेगा। तो भाई ये हम नीचे निकाल लेते हैं सारे सामान को।
और यहाँ पे काउंट करते हैं अलग से। तो भाई सबसे पहले हमारी टाइमिंग चेन है, उसके बाद टाइमिंग चेन की जो गरारी है, केम केम गरारी, केम सॉफ्ट गरारी, वो है जिस पे टाइमिंग चेन ऊपर से चलेगी। तीसरा एक ऑयल पंप की गरारी है जो हमारे ऑयल पंप को घुमाती है। एक है बड़ा रोलर टाइमिंग चेन का और एक है छोटा रोलर टाइमिंग चेन का। तो पुश रॉड जो होती है उसकी ये स्प्रिंग है, पुश रॉड की स्प्रिंग, और एक दो तीन चार पाँच छः, बेसिकली छः आइटम जो है टाइमिंग चेन किट के अंदर निकलते हैं। कुछ लोग पैसे बचाने के लिए सिर्फ टाइमिंग चेन और ये दोनों रोलर भी डाल, कुछ लोग सिर्फ यही डाल देते हैं, ये भी पुराने चला देते हैं। बहुत ही ज़्यादा कटे होंगे तब जाके वो लोग ये डालते हैं। भाई सस्ता काम कराओगे तो लोग खुद ही कंजूसी करेंगे, इसलिए कभी भी इन सब चीज़ों में कंप्रोमाइज़ मत करो, कंप्लीट ही डालो इसे। तो ये भी साइड करते हैं और आते हैं अपना भाई गरारी पे, गियर पे, जो हमारा इंजन का सेकंड गियर है पैशन का। और होंडा स्प्लेंडर के जितने भी इंजन है हंड्रेड सीसी को लेके, चाहे वो पैशन हो, स्प्लेंडर हो, एच एफ डीलक्स हो, सबके सेम है। तो पार्ट नंबर है इसका two three four three one G N five nine one zero S, gear M two seventeen T, M R P है इसकी छः सौ बीस रुपये। तो भाई अभी एम आर पी बढ़ चुकी है, हमारे पास पुरानी एम आर पी है, छः सौ पैंसठ एम आर पी हो चुकी है इसकी। तो ये गियर देख लीजिए, छोटा सा गियर है, इसे गियर गरारी भी बोल सकते हो आप इसे, छोटा सा गियर गरारी है। डिज़ाइन देख लीजिए, बेसिकली इसके जो दांते होते हैं, ये दांते जो आप अंदर से देख रहे हो, ये अंदर से कट जाते हैं। इसके कटने की वजह से ही गियर जो है हमेशा आवाज़ करते हैं और कभी भी गियर सेट नहीं हो पाते। तो छोटी सी गरारी है, जब भी इंजन को असेंबल कराएं ये गियर गरारी जरूर डालें। तो इसे भी साइड करते हैं और आते हैं अपना दूसरे प्रोडक्ट पे। तो भाई दूसरा प्रोडक्ट हमारा है, आ, देखते हैं क्या है ये। तो भाई ये हमारा, हाँ तो ये हमारा प्राइमरी गियर है। पार्ट नंबर है इसका two three one two one K S T nine zero one S, gear primary drive eighteen teeth, अठारह दांतों का प्राइमरी गियर है। तो दो सौ पचासी रुपये एम आर पी है इसकी। और भाई इस पर भी एम आर पी बढ़ी है। हीरो ने अभी हाल फिलहाल में अपने काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं जिन पे प्राइस बढ़ा दिए हैं, जिनके एकदम से अचानक से भाई पहले दो सौ बीस होती थी, फिर दो सौ चालीस हुई, पैंतालीस हुई और धीरे धीरे अब दो सौ पचासी पे ये जो है रुक गया है आके, और इस पे भी ये थमेगा नहीं, बढ़ता रहेगा। तो ये हमारा हीरो का जेन्युइन प्राइमरी गियर है, देख लीजिए भाई hundred percent genuine primary gear जो होता है हीरो का, इस तरीके से इसका डिजाइन होता है। कुछ लोग इसे भी लोकल डालते हैं, भाई ये चीज़ें लोकल चलने वाली नहीं है। इंजन की जो गरारियाँ होती है उसका जो मटेरियल बना होता है बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के मेटल से या मटेरियल से ये चीज़ें तैयार की जाती हैं। अगर लोकल कंपनी में आप इसे खरीदोगे तो वो आपको उतनी अच्छी गुणवत्ता वाले प्रोडक्ट नहीं दे पाएंगे और इंजन जो है कभी भी असेंबल करने पे सही साउंड नहीं बनाएगा। और इसलिए आपको भाई मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जब भी ये चीज़ें जो होती हैं बहुत सस्ती होती हैं, इन्हीं को यूज़ करें, इससे आपका इंजन की जो लाइफ है वो भी सही रहेगी। इसको भी साइड करते हैं अपना और अब आते हैं अपना लास्ट प्रोडक्ट पे, जो हमारा गियर, ये जो भाई इसे क्या बोलते हैं पहले पढ़ लेते हैं, स्पॉकेट कंप्लीट स्टार्टिंग। भाई इसे बेसिकली तो सेल्फ चैन की गरारी भी बोल सकते हो आप इसे, या वन वे की गरारी भी बोल सकते हो आप इसे। तो ये भाई निकाल लेते हैं इसे और प्राइसिंग भी देखेंगे, पहले इसे निकाल के बाहर करते हैं। तो भाई यहाँ पे एक इन्होंने जो सील है वो अंदर लगा के दी है छोटी वाली, और बड़ी वाली सील एक और आती है, और इसके अंदर एक रूलर बैरिंग भी लगा हुआ है। और बेसिकली ये जो है हमारी सेल्फ चैन की भी गरारी बोल सकते हो आप इसे, या वन वे की गरारी भी बोल सकते हो इसे। इसके ऊपर हमारी जो सेल्फ की चैन हमने दिखाई थी आपको छोटी वाली, ये सेल्फ चैन जो छोटी वाली है ये इसी के ऊपर चलती है। और भाई सबसे पहले तो सेल्फ घूमता है, सेल्फ जो घूम एक हिस्सा हम दिखा देते हैं प्रैक्टिकली आपको कि ये बेसिकली काम करती कैसे है। तो ये देखिए इस तरीके से ये लगता है भाई, यहाँ पे सेल्फ की जो ये इस तरीके से ऊपर यूं फिट हो जाता है। तो सबसे पहले जो यहाँ पर सेल्फ लगा होता है, सेल्फ घूमता है, सेल्फ घूमने की वजह से ये गरारी घूमती है और जैसे ही ये गरारी घूमती है ये पूरे इंजन को घुमा देती है और इंजन जो है हमारा गाड़ी का स्टार्ट हो जाता है। तो इसीलिए इसे सेल्फ की गरारी भी बोलते हैं और वन वे की गरारी भी बोलते हैं। तो भाई अब इस गरारी को भी साइड करते हैं, देखते हैं प्राइस क्या है इसका। ये भी हमारी हीरो होंडा स्प्लेंडर जितनी भी हंड्रेड सीसी की है, चाहे वो पैशन हो, चाहे पैशन प्रो हो, चाहे पैशन पैशन तो खैर विदाउट सेल्फ हो गई, पैशन प्रो हो या फिर H F deluxe new model हो या स्प्लेंडर प्रो या स्प्लेंडर प्लस सेल्फ स्टार्ट हो, सब में ये लगेगी। तो भाई इसका प्राइस देख लेते हैं और पार्ट नंबर देखते हैं। तो पार्ट नंबर है इसका two eight double one zero double A D H four zero S और इसे बोलते हैं पॉकेट कंप्लीट स्टार्टिंग। और एमआरपी है इसकी सिर्फ चार सौ नब्बे रुपये। तो भाई चार सौ नब्बे रुपये एमआरपी है इसकी और बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का ये भी गरारी है, इसमें सील वगैरह लगी हुई है और देखा जाए तो ये भी वर्थ ही है। तो भाइयों ये थी हीरो के जेन्युइन पुर्जे जो कि देखने में बहुत ही मतलब प्रीमियम क्वालिटी के हैं। अब ऑब्वियसली यार हीरो के जेन्युइन हो तो प्रीमियम तो होंगे ही। और भाई कितने सस्ते हैं ये भी आपने देख लिया, बहुत ही सस्ते आते हैं। जेन्युइन पुर्जे ज़्यादा महंगे नहीं आते, बस लोगों की दिमाग में एक सोच बनी हुई है कि यार जेन्युइन तो बहुत महंगे होंगे, लोकल ले लेते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है भाई। मेरे चैनल पे वीडियो को डालने का एक ही पर्पस है कि आप लोगों को ये पता रहे कि जेन्युइन पुर्जे बहुत सस्ते आते हैं, ज़्यादा महंगे नहीं आते। उतने में ही आप अगर कंपनी से बस लेते हो तो फ़र्क इतना आता है कि टैक्स वैक्स लग जाता है, बाहर से थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाता है। और तो भाई ये वीडियो अगर आपको यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर करना मत भूलना, दोस्तों के साथ शेयर करना। और चैनल पे नए हो अभी तक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को दबा देना ताकि बिना किसी रुकावट के अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और दिन किसी और नई अनबॉक्सिंग में, तब तक ले गुड बाय।